जो लोक विकास और पर्यावरण है, पीपल डेवलपमेंट एंड इन्वायरमेंट, इसके तहत हम लोगों ने बहुत सारे टॉपिक को कवर कर चुके हैं पहले। जो बच्चे इस लेक्चर को नहीं देखे हमारे प्रीवियस लेक्चर को देख सकते हैं ताकि उनका सारा का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो आज का जो टॉपिक है हम लोगों का, जो हम लोग कवर करने वाले हैं वो है natural hazards and disaster mitigation strategies, ठीक है, कि जो भी हमारे प्राकृतिक खतरे और प्राकृतिक आपदाएं हैं उनको ख़त्म करने के, उनको शांत करने के, उससे निपटने की क्या-क्या स्ट्रेटजी है हमारी, इसके बारे में पढ़ेंगे। और हमारे एग्ज़ाम में क्वेश्चन ये भी अक्सर पूछे जाते हैं कि कौन-कौन से नेचुरल डिजास्टर हैं, उनमें नाम दिए रहते हैं, कुछ ऐसा नाम रहता है जो नेचुरल नहीं होता है तो वो आपको फाइंड आउट करना रहता है। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप लोगों को ये जानना ज़रूरी है कि प्राकृतिक <coughs> प्राकृतिक आपदा क्या है और प्राकृतिक आपदा में कौन-कौन से हमारे आपदाएं सम्मिलित हैं, कौन-कौन से आते हैं। तो आज के लेक्चर में हम लोग इस चीज़ को बहुत डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज का क्लास शुरू करते हैं। और क्लास शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि ऐसे बच्चे जो हमारे इस कोर्स के साथ जुड़ना चाहते हैं या फिर जो हमारे इस PDF को प्राप्त करना चाहते हैं, वो आपके स्क्रीन पे एक नंबर दिख रहा होगा, उस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। वो Dkguru Tutorial का WhatsApp नंबर है, ठीक है। तो अगर ज़्यादा डिटेल आपको चाहिए तो आप उस पर कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अंशिका, मैं बिल्कुल भी ठीक हूँ, I hope आप सब बहुत ठीक, बहुत अच्छे से हैं, ठीक है। तो चलिए आज का क्लास हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग को क्या पढ़ना है, आज हम लोग को पढ़ना है प्राकृतिक खतरे और आपदाएं, Natural hazards and disaster, ठीक है। तो आ, सारे बच्चों को ये बात तो पता ही होगा कि आपदा क्या होता है। ऐसा कोई भी बच्चा हमको नहीं लगता है कि हमारे ग्रुप में ऐसे हैं जो जो आपदा शब्द से अपरिचित हैं। सबको पता है कि आपदा क्या हो, होता है, लेकिन चूंकि हमारी क्लास शुरू होती है डिफिनेशन से, तो हम लोग ज़रूर जानेंगे कि आपदा का एग्जैक्ट डिफिनेशन क्या है, किसको कहते हैं। आपदा क्या है, तो आपदा अचानक होने वाली विध्वंसकारी घटना को कहा जाता है, ठीक है, जिससे व्यापक स्तर पे हमको क्या पहुंचता है, जान माल का नुकसान होता है, होता है ना। मतलब आपदा एक होता है कि हमको पता है कि कुछ दिन में ऐसा होने वाला है, ठीक है, और आ, कुछ चीज़ सडनली हो गया जिससे बहुत ज़्यादा ह्यूमन बींग्स को, इन्वायरमेंट को आ, मतलब बहुत तरीके का क्या होता है, नुकसान झेलना पड़ना पड़ता है। कैसा, विध्वंसकारी, मतलब खतरनाक आपको नुकसान झेलना जब पड़ता है तो उसको हम क्या कहते हैं, आपदा कहते हैं, ठीक है। आपदा में क्या होना चाहिए, ऐसा नहीं कि कुछ चीज़ आया और जिससे किसी का नुकसान नहीं हुआ तो वो आपदा में नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन अगर किसी भी प्राकृतिक घटना से, किसी भी प्राकृतिक जोखिम से अगर किसी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा से ज़्यादा व्यक्ति को जान माल की क्षति पहुंचती है, नुकसान पहुंचता है, तो उसको हम क्या कहेंगे? आपदा कहेंगे। क्यों? क्योंकि ये अचानक से होने वाली घटना है, ठीक है ना। तो आपदा क्या हो, क्या है? अचानक से घटित होने वाली विध्वंसकारी घटना है जिससे व्यापक मात्रा में क्या होता है, भौतिक क्षति और जान माल का नुकसान होता है। भौतिक क्षति का मतलब जानते ही हैं कि कहीं भी अगर आपदा आया तो उसको मैनेज करने के लिए, उससे उबरने के लिए हमारे बहुत सारे रिसोर्सेज का खर्चा होता है, बहुत सारे इन्वेस्ट होते हैं। तो ये सारे क्या होते हैं, एक तरीके से क्षति ही होते हैं किसी भी देश के लिए, राज्य के लिए, या भी किसी सोसाइटी कम्युनिटी के लिए, ठीक है। तो आपदा का अर्थ क्या है कि अचानक होने वाली ऐसी घटना जिसके बारे में हम सोचे नहीं और बहुत खतरनाक है, जिससे बड़े स्तर पे, व्यापक स्तर पे लोगों का <coughs> जान माल का नुकसान होता है, तो उसको हम कहेंगे आपदा, ठीक है। <coughs> वन सॉरी, आपदा प्रबंधन अधिनियम जो है, आपको पता होगा कि भारत में जो आपदा प्रबंधन है उससे रिलेटेड, उसको गवर्न करने के लिए, आपदा से निपटने के लिए एक आपदा प्रबंधन बोर्ड बनाया गया है, ठीक है। तो जो आपदा प्रबंधन बोर्ड है उसका काम है कहीं भी अगर आपदा आया है, नेचुरल मतलब डिजास्टर कहीं भी आया है, तो उससे उसके शमन से संबंधित सारी गतिविधियों को वो अंजाम देता है, उससे लोगों को उबारने के लिए काम करता है। तो जो आपदा प्रबंधन बोर्ड है वो भारत में जो आपदा को परिभाषित किया कि एग्जैक्ट आपदा है क्या, तो उसके अनुसार जो परिभाषा है आपदा का वो ये है कि आपदा से तात्पर्य किसी क्षेत्र में हुए उस विध्वंस, अनिष्ट या विपत्ति या बेहद गंभीर घटना से है, ठीक है। जो हमारा आपदा प्रबंधन बोर्ड है वो क्या डिफाइन किया है कि आपदा क्या है, तो आपदा ऐसा मतलब आपदा का मतलब है कि किसी क्षेत्र में हुए विध्वंस, अनिष्ट, विपत्ति या बेहद गंभीर घटना जो प्राकृतिक या मानव जनित कारणों से दुर्घटनावश या लापरवाही से घटित होती है और जिसमें बड़ी मात्रा में मानव जीवन की हानि होती है, ठीक है। तो जो ये आपदा प्रबंधन बोर्ड ने आपदा को परिभाषित किया, इसमें इन्होंने दोनों चीजों को शामिल किया है, ठीक है। मतलब आपदा क्या है, आपदा आपका प्राकृतिक भी है और आपदा मानव जनित कारणों से भी हो सकता है, ठीक है। तो इन्होंने बताया कि आपदा ऐसे चीज को हम कहेंगे, ऐसे मतलब घटना दुर्घटना को कहेंगे जिससे बहुत बड़े मात्रा में मानव जीवन की हानि होती है। ऐसी दुर्घटना, ऐसा विध्वंसक घटना जिससे ज़्यादा मात्रा में मानव जीवन या ह्यूमन बींग्स को नुकसान पहुंचते हैं, उनकी मृत्यु होती है, जनजीवन क्षत विक्षत हो जाता है, तो ऐसी स्थिति को क्या बोलेंगे हम, आपदा बोलेंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि जो हमारा आपदा प्रबंधन बोर्ड है वो आपदा को इन इन तरीकों में बांटा है कि ये आपदा जो है इस श्रेणी में आएगी, ये आपदा इस श्रेणी में आएगी, और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जाना कि कौन सी किस श्रेणी में आएगी। इसीलिए आपको ये टॉपिक इसमें शामिल किया गया है ताकि आप अवेयर हो सको डिजास्टर सिस्टम से कि किसको किस में रखा गया है, कौन-कौन से नेचुरल डिजास्टर हैं, कौन-कौन से ह्यूमन बीइंग डिजास्टर हैं। ठीक है, तो देखते हैं कि जो आपदा प्रबंधन बोर्ड है वो हमारे यहाँ आपदा को किन-किन श्रेणियों में बांटा है। तो सबसे पहला है कि water and climate related disaster, ठीक है, मतलब जल एवं जलवायु से जुड़ी हुई आपदाएं। ठीक है, तो जल एवं जलवायु से जुड़ी हुई आपदाओं में क्या-क्या आ जाएगा, तो इसमें आ जाएगा आपका चक्रवात, बवंडर, तूफान, ओलावृष्टि, बादल फटना, लू एवं शीतलहर, हिमस्खलन, सूखा, समुद्र क्षरण, मेघ गर्जन, बिजली का कड़कना। ये सारी चीज़ें अगर इनसे अगर किसी भी जान माल का या ह्यूमन बींग्स को नुकसान पहुंचता है तो वो किसमें आ जाएगी, जल एवं जलवायु से जुड़ी आपदाएं में, अर्थात water and climate related disaster के अंतर्गत सारी ये आपदाएं आती हैं। मतलब कोई किसी भी उसको आपदा जल एवं जलवायु संबंधित माना जाएगा अगर कहीं चक्रवात आने से किसी बड़ी संख्या में मौत होती है, जीवन क्षत विक्षत होता है, तूफान से होता है, ओलावृष्टि से होता है, बादल फटने से होता है। आप साल दो साल के अंतर्गत मतलब इस पेंडेमिक से पहले आ, सुने होंगे कि किस तरीके से अभी अम्फान आया था, हुदहुद, बहुत तरीके का आप नाम सुने होंगे, चक्रवात, बादल अभी फट जाते हैं, भूस्खलन बहुत ज़्यादा होता है उत्तराखंड में, जो वहाँ के बच्चे होंगे जानते होंगे। बा फिर बिजली के कड़कने से बहुत लोगों का जो मौत होता है, बहुत ज़्यादा मेघ गर्जन से जो होता है, तो ये सारी आपदाओं को शामिल किया गया है जल एवं जलवायु से जुड़ी आपदाओं में। क्लियर है, यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे कि जल एवं जलवायु से जुड़ी आपदाओं में कौन-कौन से आपदा शामिल है। अब हम लोग देखते हैं कि लैंड संबंधित क्या-क्या आपदा है। तो लैंड संबंधित आपदा है आपका लैंडस्लाइड है, अर्थक्वेक है, डैम ब्रेकडाउन है और माइन फायर है। मतलब जो भूमि से संबंधित आपदाएं हैं आपके पास, उसमें है आपका भूस्खलन, भूकंप, बांध का टूटना और खदान में आग का लग जाना। अगर इससे लोगों का जनजीवन प्रभावित होता है, इससे अगर पर्यावरण और मानव को नुकसान पहुंचता है, तो ये सारे डिजास्टर किसमें आ जाएंगे, लैंड रिलेटेड डिजास्टर में। ठीक है, मतलब भूमि संबंधी आपदाओं के अंतर्गत ये सारी चीजें आ जाएंगी। इसके अलावा और क्या आपदाएं हैं, दुर्घटना दुर्घटना संबंधित आपदाएं। ठीक है, तो दुर्घटना के अंतर्गत क्या आ जाएंगे, मतलब कि एक्सीडेंटल डिजास्टर में क्या क्या आ जाएंगे, तो एक्सीडेंटल डिजास्टर में आपके आ जाएंगे जैसे कि जंगलों में आग का लग जाना, शहरों में आग लग जाना, खदानों में पानी भर जाना, तेल का फैलाव हो जाना, इमारतों का ढह जाना, एक साथ कई बम विस्फोट, बिजली के मतलब जो शॉर्ट सर्किट से आग लग जाता है, हवाई दुर्घटना, सड़क एवं रेल दुर्घटनाएं, ये सारे आपके आ जाएंगे एक्सीडेंटल डिजास्टर में। इन सारी चीज़ों का गिनती किसमें होगा? एक्सीडेंटल डिजास्टर में, जो आपके आपदा प्रबंधन बोर्ड ने कैटेगराइज करके रखा है कि इत, ये ये आपदा जो है इस श्रेणी में है, ये ये आपदा अगर इससे कुछ नुकसान होता है तो इस श्रेणी में है, और इस इस इससे इससे अगर कुछ नुकसान होता है मतलब हवाई दुर्घटना से कुछ नुकसान होता है तो ये आ जाएंगे आपके एक्सीडेंटल डिजास्टर के श्रेणी में। ये इसीलिए शायद बांटा गया है क्योंकि इन सारी चीज़ों से निपटने के लिए लोग, जो मैनेजमेंट बोर्ड होता है वो अलग अलग स्ट्रेटजी तैयार करता है, उससे सुरक्षा मुहैया कराने के लिए अलग अलग टीम तैयार करता है, तो ताकि समय पे सारी चीज <coughs> सारी चीज़ों से <coughs> सॉरी निपटा जा सके, इसलिए इन्होंने इसको कैटेगराइज किया हुआ है। ठीक है, तो I hope कि ये क्लियर हो गई कि दुर्घटना दुर्घटना संबंधी जो आपके पास आपदाएं हैं वो क्या क्या हैं। अब हम लोग देखते हैं बायोलॉजिकल डिजास्टर। ठीक है, आ, हम बहुत मतलब डिटेल में इसको लाए हैं कि यहाँ से अगर किसी भी तरीके के कोई भी क्वेश्चन आए तो आप आ, मतलब भूल ना करो, कोई भी टॉपिक रह ना जाए। तो हमने कोशिश करी है कि आ, जो डिजास्टर में जितने भी तरीके के अब तक के अनुभव के अनुसार के जो क्वेश्चन पूछे गए हैं जहाँ जहाँ से, तो हमने पाया है कि अक्सर यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं कि कौन किस आपदा में आएगा। एक बार एक एक समय की मुझे याद आ रहा है कि क्वेश्चन पूछा हुआ है बायोलॉजिकल डिजास्टर से भी और साइक्लोन वगैरह से भी क्वेश्चन आते हैं, तो इससे एक क्वेश्चन तो आता ही आता है, इसलिए हमने इसको डिटेल में लेके आए हैं यहाँ पे। तो जो बायोलॉजिकल डिजास्टर है उसमें आ जाएंगे आपके बहुत सारे पेंडेमिक्स, कीटों का हमला, जो भी इंसेक्ट अटैक होता है, अभी राज अभी टिड्डों का अटैक हुआ था ना फसल पे, याद आया कहाँ से हुआ था? अगर किसी भी व्यक्ति को याद है कि उससे कौन कौन से राज्य प्रभावित हुए होंगे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये आप लोग, हम नोट्स बनाना उसका भूल गए, लेकिन आप लोग ज़रूर देख लेना कि जो टिड्डे का अटैक हुआ था अभी कुछ महीनों पहले, उससे कौन कौन से राज्य प्रभावित हुए थे या फिर किन किन राज्यों में उसका इफेक्ट ज़्यादा था, हो सकता है कि एग्जाम में पूछ लिया जाए। ठीक है, तो आप लोग देख लेना। इसके अलावा जो विषाक्त भोजन होता है, जहरीला भोजन मतलब पॉइजनस जो भी फूड होता है, उसके वजह से अगर कोई बीमारियां फैलती हैं, कोई महामारी फैलती है, तो वो सारे आ जाएंगे आपके बायोलॉजिकल डिजास्टर के अंतर्गत। ठीक है, उसके अलावा रासायनिक, औद्योगिक एवं परमाणु संबंधी आपदाएं भी हैं आपके पास, chemical, industrial and nuclear related disaster. इसमें आ जाएंगे आपका जो केमिकल गैस का लीकेज होना और न्यूक्लियर बम का परीक्षण होना, ठीक है, या फिर न्यूक्लियर बम को बारिश बरसाना, गिराना किसी भी देश पे, किसी भी कंट्री पे उसका परीक्षण करना, उससे भी जो भी कहीं आसपास के लोगों में दुर्घटना होता है, इन्वायरमेंट को नुकसान होता है, तो ये सारी आपदाएं आ जाएंगी आपके केमिकल और इंडस्ट्रियल रिलेटेड डिजास्टर के अंतर्गत। तो ये सारा आपका था कैटेगराइजेशन जो आपका आपदा प्रबंधन बोर्ड ने किया है कि इन इन आपदाओं को, इन इन दुर्घटना को इनके इनके श्रेणियों में रखना है। तो I hope कि आप ये समझ गए होंगे कि आपदा क्या है और आपदा का आपके पास भारत में कौन-कौन सी श्रेणियां हैं, किनको किन-किन श्रेणियों में रखा गया है, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं कि आखिरकार ये जो नेचुरल डिजास्टर है, नेचुरल हैजार्ड्स है, वो क्या है। तो सबसे पहली बात है कि जो भी नेचुरल हैजार्ड है, जो भी प्राकृतिक जोखिम है, होते रहता है, जैसे कि ज्वालामुखी है, भूकंप है, सुनामी है, ये सारे चीज़ों जब होते हैं, अगर उससे बड़ी संख्या में लोगों को प्रभावित होना पड़ता है, बड़ी संख्या में मानव ह्यूमन एक्टिविटी अगर प्रभावित होता है, तो वो जो जोखिम है वो आपदा में बदल जाता है। क्योंकि आप देखे होंगे कि आपके टॉपिक में दिया हुआ है कि नेचुरल हैजार्ड्स, उसके बाद दिया हुआ है मतलब डिजास्टर। तो ये जो नेचुरल जोखिम है, अगर वो बहुत संख्या में, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को या ह्यूमन एक्टिविटीज़ को बहुत ज़्यादा अगर प्रभावित कर जाए, जान माल की बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचा दे, तो वो जोखिम आपदा में बदल जाता है, ठीक है। तो यहाँ से क्लियर है क्या है कि प्राकृतिक आपदा एक प्राकृतिक जोखिम का परिणाम है, जैसे कि ज्वालामुखी विस्फोट, भूकंप, जो कि मानव गतिविधियों को क्या करता है, प्रभावित करता है। और इसके, इस जोखिम के आने से, इस आपदा से आने से क्या हो जाता है, मानव का आर्थिक, मानवीय और पर्यावरणीय नुकसान पहुंचता है। अगर ये हो रहा है तो उसको हम आपदा कहेंगे। ये बार-बार मानवीय और पर्यावरणीय और आर्थिक नुकसान का जिक्र इसलिए किया जा रहा है, जान माल क्षति का नुकसान इसलिए किया जा रहा है कि कुछ-कुछ जोखिम ऐसे होते हैं, नेचुरल हजार्ड्स ऐसे होते हैं, जैसे कि मान लो तेज तूफान आया, जैसे कि हुदहुद आया था। ये हुदहुद हमारे राज्यों में आया, लोगों को प्रभावित किया, मतलब ह्यूमन बींग्स को प्रभावित किया, बहुत सारी मौतें हुई, तो ये आपदा बना। लेकिन अगर यही हुदहुद या कोई तूफान रेतीले जगह पे होते, समुद्री तूफान में होते, पहाड़ी क्षेत्र में होते, जिससे कोई जान माल का नुकसान ना होता, तो वो प्राकृतिक जोखिम, किसी को अगर कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा है तो हम उसको आपदा नहीं कहेंगे। इसलिए आपदा को परिभाषित करने के लिए बार-बार इस बात का ध्यान रखना जरूरी है कि ऐसे, ऐसी घटना जिससे बड़ी संख्या में क्या है कि जहाँ मानव या पर्यावरण और आर्थिक नुकसान अगर पहुंचता है, तभी हम उसको क्या बोलेंगे, आपदा बोलेंगे, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ से क्लियर हो गया कि जो प्राकृतिक आपदा है वो क्या है और प्राकृतिक जोखिम क्या है, ठीक है। तो अब सबसे पहले देखते हैं कि प्राकृतिक आपदाओं के प्रकार हमारे पास क्या-क्या है। ये सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि कौन-कौन से प्राकृतिक आपदा आपके पास हैं। तो सबसे पहला जो हम लेके आए हैं आप लोग के लिए वो है तूफान या आंधी, ठीक है। तूफान या आंधी क्या है, एक नेचुरल डिजास्टर है। तूफान जो है बहुत बड़ी मात्रा में बात करें अगर हम पूरे विश्व की तो सबको तबाही मचाते रहता है, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग नामों से। भारत में भी रिसेंटली बहुत ज़्यादा तूफान की वजह से तूफान जो है चर्चा में रहा। आप सब लोग बताएं कि अभी रिसेंट में जो तूफान आया था वो कौन था, और ये भी कमेंट बॉक्स में बताना है कि वो किन-किन राज्यों को प्रभावित किया। और ध्यान रखिएगा, हम इस चीज़ को तो आपके नोट्स में ले आए हैं, लेकिन आपको ये बात ध्यान में रखना है कि जो भी तूफान है क्वेश्चन या तो उसके नाम से पूछेगा, या तो उसका सेंटर कहाँ था, या तो वो किन-किन राज्यों से होकर गया और किन-किन राज्यों को उस तूफान से प्रभावित होना पड़ा। ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये सारे पॉइंट आप लोग देख लेंगे ज़रूर जी। ओके, तो चलिए देखते हैं कि तूफान क्या है। तो तूफान जानते हैं कि किसी अन्य ग्रह के वायुमंडल में उत्तेजना की स्थिति को कहते हैं, जो अक्सर सख्त मौसम के साथ आती है। इसमें तेज हवाएं, ओले गिरना, भारी बारिश, भारी बर्फबारी, बादलों का चमकना, बिजली का चमकना जैसी मौसम गतिविधियां दिखती हैं। मतलब तूफान आप सारे लोगों ने पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, लगभग लगभग सारे लोगों ने एक्सपीरियंस किया होगा तूफान क्या होती है। ज़रूरत से ज़्यादा तेज़ रफ्तार में हवा चलेगी, बहुत तेज़ कहीं कहीं पे क्या होता है तूफान के साथ बारिश होगा, ओला का गिरना, बर्फबारी होता है, बादल फटने का डर रहता है, बिजली का चमकना, जिसके वजह से जो है जान माल, यातायात, बहुत तरीके से पेड़ पौधे, बहुत तरीके का क्या होता है नुकसान हमको झेलना पड़ता है तूफान से, ठीक है। आमतौर पे अगर बात करें सुधा तूफान से तो आपका डेली का जो रूटीन है वो प्रभावित होता है। तूफान के आने से आपका बाढ़ आने की संभावना बनी रहती है, बिजली गिरने की संभावना बनी रहती है और बहुत ज़्यादा मात्रा में जान व माल की हानि भी होती रहती है। तो तूफान जो है एक आ, कह सकते हो आप कि बड़ी प्राकृतिक आपदा है जो समय-समय पे सबको मिलते ही रहता है, हर देश में आते ही रहता है। और इससे निपटने के लिए जो है हमारा आपदा प्रबंधन बोर्ड तैयार तो रहता है, लेकिन आ, ये क्योंकि आपदा है, अचानक आता है, पूरी तैयारी करने के बाद भी बहुत सारे लोगों को इसका इफेक्ट झेलना पड़ता है, ठीक है। तो देखते हैं कि आ, कुछ कुछ फैक्ट्स हैं तूफान के लेके। तो सबसे पहले हमारे पास जो फैक्ट्स है वो ये है कि अम्फान, ठीक है, अम्फान तूफान, ठीक है, हम सबसे पहले रिसेंट से ही शुरू किए हैं। अम्फान तूफान जो अब तक का बोला जाता है कि भारत का सबसे खतरनाक तूफान होता है, तूफान है, जिसमें क्या हुआ, हजारों लोगों की जानें चली गई, ठीक है। ये अम्फान तूफान 2020 की बात है, ये आया और बहुत सारे लोगों की जान इसमें चली गई, बहुत इकोनॉमिकली बहुत नुकसान हुआ आ, उन राज्यों को जहाँ जहाँ से ये हुआ, आया होके गुजरा। तो आप लोगों का ये काम है बताना कमेंट बॉक्स में कि जो अम्फान है वो भारत के किन राज्यों को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया, क्योंकि ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नाम इम्पोर्टेंट है और ये भी इम्पोर्टेंट है कि किन किन राज्यों को प्रभावित किया, ठीक है। आप बता दोगे। ये देखिए आपका रास्ता है जहाँ जहाँ से अम्फान होके गुजरा, तो इन इन देशों को भी प्रभावित किया, लेकिन ये देश उतने ज़्यादा आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है जितना कि ज़रूरी है आपके भारत में स्थित राज्य, ठीक है। तो वो आप लोग एक ध्यान से इसको देख लीजिएगा। ओके, उसके बाद आया आपका फैनी, ठीक है, फैनी आया उन 2019 में, ठीक है। फैनी तूफान ने भी सबसे ज़्यादा तबाही मचाई, कहाँ पे मचाई? उड़ीसा में और बांग्लादेश को। ये दो दो लोगों को इन्होंने बहुत ज़्यादा परेशान किया। इसकी वजह से बहत्तर लोगों की मौत हो गई और बहत्तर लोगों में अकेले साठ मौतें जो हैं सिर्फ और सिर्फ उड़ीसा में ही हो गई। किसके वजह से? फैनी तूफान की वजह से। तो यहाँ भी नाम जरूरी है, ईयर जरूरी है और ये राज्य जो राज्य प्रभावित हुआ वो भी जरूरी है, ठीक है। तो फैनी कहाँ आया? उड़ीसा में सबसे ज़्यादा नुकसान किया उड़ीसा में, ठीक है। ये तूफान जो उन्नीस सौ निन्यानवे में सुपर साइक्लोन आया सा आया था उससे भी खतरनाक था और इस तूफान की रफ्तार कितनी थी? नौ सौ बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। छब्बीस अप्रैल से शुरू हुआ और चार माह तक भारत में तबाही मचाते रह गया, ठीक है। इसके वजह से जो समंदर के किनारे रहने वाले लोग थे उनको वहाँ से बहुत बड़ी मात्रा में लोगों को विस्थापित करना पड़ा। विस्थापित का मतलब ये कि वहाँ से लोगों को दूसरे जगह पे बसाया गया ताकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका था और करोड़ों रुपया का नुकसान जो है स्टेट गवर्नमेंट को उठाना पड़ा। और ऑलरेडी हम बता चुके हैं इस तूफान ने भारत में उड़ीसा को तो तबाह किया ही किया, साथ ही साथ बांग्लादेश को भी इन्होंने बहुत ज़्यादा प्रभावित किया था। तो बात हो गई अब फैनी की और अम्फान की, तो ये दो तूफान आप लोगों के क्लियर हो गए। तीसरे तूफान की बात है हुदहुद। ये क्वेश्चन पूछ भी पूछा जा चुका है, लेकिन फिर भी आप लोग देख लीजिए हुदहुद कब आया? अक्टूबर 2014 में। यह भी भारत में बहुत ज़्यादा तबाही मचाई। इस तूफान को मतलब इसका कह सकते हैं कि मेन पॉइंट क्या था, तो अंडमान सागर से हुआ था, अंडमान से स्टार्ट हुआ और आंध्र प्रदेश, विशाखापट्टनम और उड़ीसा को परेशान किया, ठीक है। मतलब अंडमान सागर से शुरू करके इन इन राज्यों को इन्होंने काफ़ी परेशान किया। इस तूफान में कितने लोगों की मौत हो गई? एक सौ चौबीस लोगों की मौत हो गई थी। ये था आपका हुदहुद। और ऑलरेडी मैं बोली कि इस हुदहुद से क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि हुदहुद जो है किन किन राज्यों को प्रभावित किया था। जो बच्चे प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व किए होंगे उनको ये चीज़ें मिल गई होंगी। इसके अलावा ये तूफान जो है बता ही दिए कि एक सौ चौबीस लोगों का क्या हुआ, मौत का कारण बना। उसके बाद आया फैलिन। फैलिन आया था आपका दो हज़ार तेरह में। यह तूफान में भी बहुत ज़्यादा लोगों को नुकसान पहुंचा और ये भी कहाँ था, उड़ीसा को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया। तो आप देखे होंगे कि अभी तक जितने तूफान आए उसमें एक नाम बड़ा कॉमन है और वो नाम है आपका उड़ीसा, ठीक है। तो उड़ीसा राज्य जो है तूफान चाहे कोई भी आए उससे ज़रूर ज़रूर क्या होता है, प्रभावित होता है। इसमें एक करोड़ से ज़्यादा लोग भी क्या हुए थे, प्रभावित हो गए थे। सोचिए कितना खतरनाक ये तूफान था। यह इसमें पचास से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई थी। यह दो सौ किलोमीटर का था। ये सारे फैक्ट हैं। और इसके साथ साथ उड़ीसा के साथ साथ इन्होंने आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ और बिहार तक आ, अपनी स्पीड को बढ़ाया और इन सारे राज्यों को भी क्या किया इन्होंने प्रभावित किया। तो दो हज़ार तेरह में आपका आया फैलिन, दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार चौदह में आया था हुदहुद, दो हज़ार उन्नीस में आया था आपका आ, फैनी और 2020 में आपका आया था अम्फान। तो ये सीक्वेंस भी आप याद कर लेंगे और किन किन राज्यों को प्रभावित किया ये याद कर लेंगे और आ, कम से कम तूफान का नाम तो याद कर ही लेंगे। और उसमें एक कॉमन नेम जो उड़ीसा बताएं हम, उस उड़ीसा को भी जरूर याद कर लेंगे, क्योंकि अगर ऑप्शन में उड़ीसा रहेगा तो उसको छोड़िएगा नहीं, हो सकता है कि वो आपका क्वेश्चन सही हो जाए, ठीक है। उसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में जो सुपर साइक्लोन आया था 25 अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे को अंडमान सागर से आया था, इसकी रफ्तार कितनी थी? लगभग 260 किलोमीटर पर आवर की थी, ठीक है। ये भारत में बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया था। यह भी उड़ीसा उड़ीसा जो <coughs> राज्य है वो सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ था। वहाँ की ज़मीन जो है धंसने लगी थी और जो समंदर की लहरें हैं यह 35 किलोमीटर अंदर तक आ गई थी। सोचिए कितना ज़्यादा उतार चढ़ाव हुआ इस तूफान की वजह से। ये तूफान क्या है, उन्नीस सौ निन्यानवे में आया था, सुपर साइक्लोन इसको बोला जाता है। लेकिन ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है क्योंकि आपके डेटा में था तो हम आपको बता दिए, क्योंकि सारे अब जो तूफान आते हैं उस तूफान की तुलना इस सुपर साइक्लोन से की जाती है, क्योंकि इससे पहले ये सबसे शक्तिशाली आपका साइक्लोन था, सबसे शक्तिशाली तूफान था। तो बात होगी तूफान की। तूफान का कहर क्या है आप लोगों ने देख लिया कि कितने तरीके के तूफान आए और किन किन लोगों को मतलब कितना ज़्यादा जो है राज्यों को ये प्रभावित करते हैं, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग अर्थक्वेक। अर्थक्वेक भी आपका क्या है, प्राकृतिक आपदा है। और तूफान की बाद अगर हम बात करें तो अर्थक्वेक ही है एक ऐसा आपदा है जिसके बारे में जिससे लोगों को संभलने का मौका नहीं मिलता और बड़ी मात्रा में लोगों को क्या होता है, नुकसान पहुंचता है। तूफान से भी नुकसान पहुंचता है, लेकिन अर्थक्वेक भी लोगों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। यह क्या है, एक प्राकृतिक आपदा है जो आप लोग जानते ही होंगे। ये कैसे होता है, तो पृथ्वी के भूपटल में उत्पन्न तनाव का उसकी सतह पर अचानक मुक्त होने के कारण पृथ्वी की सतह का हिलना या कांपना भूकंप कहलाता है। आपको सबको पता है कि पृथ्वी जो है हमारी वो क्या है, चार परतों से मिलकर बनी है, ठीक है, inner core, outer core, mantle और क्रस्ट। तो मेंटल के जो नीचे का क्षेत्र है लगभग 50 किलोमीटर का, वो क्या होता है, उसको क्या बोलते हैं, लिथोस्फीयर बोलते हैं, ठीक है। तो वो जो मोटी पेटी है वो जो 50 किलोमीटर की, उसको टेक्टोनिक प्लेट बोलते हैं। और जब ये टेक्टोनिक प्लेट हिलने लगता है बहुत तेज तेज से, तो क्या आता है, भूकंप आता है। और जब भूकंप आता है तो सबसे ज़्यादा क्या होता है, परेशानी मिलता है, क्योंकि किसी को भी इस आपदा से निपटने के लिए उचित समय नहीं मिल पाता है, उचित जानकारी नहीं मिल पाता है, बहुत सारे सिम्टम्स नहीं मिल पाते हैं, जिसके कारण जो भूकंप जब आपदा बनता है तो बहुत लोगों की ज़िंदगियां बहुत तरीके का विनाश लेके आता है साथ में, और बहुत बड़ी मात्रा में मानवीय जीवन जीवन को क्या पहुंचाता है, हानि पहुंचाता है भूकंप, ठीक है। और भूकंप जो है एक लिमिट एरिया के लिए नहीं आता है, यह काफ़ी बड़े क्षेत्र को भी कवर करता है और बड़े व्यापक स्तर पे लोगों को नुकसान पहुंचाता है। और आपको पता है कि इसके लिए एक इम्पोर्टेंट फैक्टर ये भी है कि जो भूकंप की तीव्रता मापते हैं आप, सारे लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे कि भूकंप का जो भूकंप मापी जो यंत्र है उसको हम क्या बोलते हैं। तो भूकंप मापने के लिए जो रिएक्टर स्केल का पैमाना तय किया गया है इसको रिएक्टर मैग्नीट्यूड टेस्ट स्केल कहा जाता है, क्योंकि भूकंप से भी क्वेश्चन पूछा गया है और इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बताते चलूँ कि जो रिएक्टर स्केल का पैमाना होता है जिससे भूकंप की भूकंप को मापा जाता है उसके रिएक्टर स्केल पे, इसको क्या बोला जाता है, रिएक्टर मैग्नीट्यूड टेस्ट स्केल। और इसका जो पैमा जो इसका तरंगों का जो स्केल होता है इसको दो संख्या में एक से लेकर नौ तक इसको बताया जाता है, ताकि जो रिएक्टर स्केल पे जितने भी संख्या दर्शाया गया है, मान लीजिए कि छः दर्शाते हैं तो उसको हम उसका दस गुना स्पीड मान के चलते हैं और बताते हैं कि कितना स्पीड में भूकंप आया है। उससे पता चलता है कि भूकंप कितना खतरनाक है रिएक्टर स्केल के पैमाने से। तो इसका आविष्कार किसने किया था? तो इसका आविष्कार हुआ था 1935 में कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में जो वैज्ञानिक थे चार्ल्स रिक्टर बेनो गुटेनबर्ग ने अपने सहयोग से इस जो यंत्र है, ये जो स्केल है, इसका खोज किया था और इन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया है रिएक्टर मैग्नीट्यूड टेस्ट स्केल, जहाँ पे तरंगों को एक से नौ तक के आधार पर मापा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये जरूरी है किसने किया और किस स्केल से इसको मापा जाता है और वो संख्या कितना है कि आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो ये आप लोग देख लीजिएगा। आप लोगों को पता ही है कि भूकंप जो प्लेट टेक्टोनिक की वजह से होता है और उसको मापने के लिए क्या यंत्र होता है, ये भी आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है, अदरवाइज हम तो हैं ही। उसके बाद आता है जो आपका प्राकृतिक आपदा है वो है सुनामी। सुनामी आपको पता है कि सुनामी जो है जापानी भाषा का शब्द है, दो शब्दों से मिलकर बना है, शु और नामी। ठीक है, सु का अर्थ है हर्बर और नामी का अर्थ है तरंग, अर्थात जो समुद्रीय तटीय क्षेत्रों को प्रभावित करती हैं वो सुनामी कहलाती हैं। मतलब ऐसे तरंग या ऐसी लहर जो समुद्र के तटीय क्षेत्रों को काफ़ी ज़्यादा मात्रा में प्रभावित करती हैं उनको हम सुनामी कहते हैं। सुनामी शब्द की रचना जापान के मछुआरों द्वारा की गई थी, जिन्होंने कई बार खुले समुद्र में तरंगों की कोई विशिष्ट हलचल न होने के बावजूद भी बंदरगाह को उजड़ा हुआ देखा। मतलब सुनामी की वजह से जो भी आसपास के तटीय एरिया होते हैं वो बहुत ज़्यादा उनको नुकसान पहुंचता है। धीरे धीरे आप कह सकते हो कि सुनामी की वजह से वो धीरे धीरे पानी के लेवल में चले जाते हैं। ठीक है, और आपको याद होगा कि 2004 में भारत में भी बहुत बड़ी मात्रा में सुनामी की वजह से नुकसान झेलना पड़ा था। ठीक है, उससे भी क्वेश्चन, इस सुनामी से भी क्वेश्चन आए हुए हैं। तो सुनामी आने के मुख्यतः दो कारण होते हैं, पहला है नेचुरल कॉजेज और दूसरा है ह्यूमन रीजन या ह्यूमन कॉजेज, ठीक है। तो नेचुरल कॉजेज में क्या हो जाएगा, अगर समुद्र में भूकंप आया है तो सुनामी आ सकता है, समुद्र के अंदर अगर ज्वालामुखी उद्गार हुआ है तो भी सुनामी आ सकता है, समुद्र के अंदर बहुत अगर हवा से आइस फ्लो होता है तो भी सुनामी आ सकता है, या फिर उल्का पिंड के गिरने से भी समुद्र में सुनामी आ सकता है, ठीक है। तो ये सारे नेचुरल कॉजेज हैं जिसके वजह से सुनामी आ सकता है। और जो ह्यूमन बींग्स कॉजेज हैं या फिर ह्यूमन रीजन जो है वो है, अगर आप परमाणु परीक्षण कर रहे हैं समुद्र के तल में तो भी सुनामी आने का खतरा बढ़ जाता है। तो सुनामी भी एक प्राकृतिक आपदा है और इन इन कारणों से आ सकता है, तो ये याद रखिएगा। इसके बाद है वोल्केनो। वोल्केनो सारे लोग जानते हैं कि ज्वालामुखी, ज्वालामुखी क्या है, पृथ्वी के अंदर जितने भी तरल पदार्थ हैं, लावा, गैस, राख, वो सारे जब अचानक से फूट के निकलते हैं तो क्या होते हैं, इन्वायरमेंट को नुकसान भी पहुंचाते हैं और बहुत बड़ी मात्रा में आसपास के एरिया को भी नुकसान पहुंचाते हैं। कभी कभी वोल्केनो के जो हमारे ज्योग्राफी के स्टूडेंट होंगे उन्हें पता है कि कुछ वोल्केनो ऐसे होते हैं जो एक्टिव होते हैं, कुछ डीएक्टिव होते हैं, कुछ डेड होते हैं, होते हैं ना इस टाइप के। तो उतना डिटेल में आपको नहीं पढ़ना है, लेकिन इतना ज़रूर जानना है कि वोल्केनो भी एक नेचुरल डिजास्टर है। और ये कैसे आता है, तो जब पृथ्वी के अंदर जो गर्म लावा, गैस, राख आदि बाहर आते हैं तो वो क्या होता है, वोल्केनो का रूप ले लेता है, जिससे बड़ी मात्रा में इन्वायरमेंट को और ह्यूमन बींग्स को नुकसान पहुंचता है। इसके बाद है एवलांच, ठीक है, हिमस्खलन। हिमस्खलन से क्या होता है कि जब हिम यहाँ पे आपको पिक्चर में दिख रहा होगा कि जब किसी ढलान वाली सतह पर जो तेजी से जो हिम का टुकड़ा या बड़े मात्रा में हिम का एक पत्थर धीरे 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 बहाव की ओर बहने लगता है, आमतौर पर ये ऊंचे क्षेत्र से मतलब ऊंचे की ओर से नीचे की ओर गिरता है, तो इसको हम हिमस्खलन कहते हैं। इससे क्या होता है, हिमपुंज में अस्थिरता पैदा हो जाता है और शुरू होने के बाद ढलान पर नीचे जाता हुआ हिम गति पकड़ने लगता है और इसमें बर्फ की और भी मात्राएं शामिल हो जाती हैं। जिस तरीके से आप भूस्खलन पढ़ते हैं, लैंडस्लाइड पढ़ते हैं, तो देखे होंगे कि लैंडस्लाइड में क्या है कि भूमि, मिट्टी, कंकड़, पत्थर अचानक से धीरे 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 ढलान की ओर मतलब गिरने लगता है और वहाँ का जो ज़मीन है, वहाँ की जो मिट्टी है एक जगह से दूसरे जगह पर विस्थापित हो जाती है। तो ठीक उसी तरीके से यहाँ पे क्या है कि जो बर्फ़ का टुकड़ा है या बर्फ़ का बड़ा बड़ा गोला जब गिरने लगता है तो साथ ही साथ अपने आप अपने साथ साथ बहुत ज़्यादातर बर्फ़ के टुकड़े को लेके वो बहाव की ओर आ जाता है। तो इस इस प्रक्रिया को हम बोलते हैं हिमस्खलन या फिर एवलांच, ठीक है। तो इस ये भी एक क्या है आपका नेचुरल डिजास्टर है, इसको भी आपको याद रखना है। सूखा भी आपका एक प्राकृतिक आपदा है। जब किसी स्पेसिफिक क्षेत्र में क्या होता है कि औसत वर्षा जो उसका होता है उससे कम वर्षा होती है। कम वर्षा होने से क्या होता है कि पानी का लेयर नीचे चला जाता है, पीने का पानी की सुविधा कम हो जाता है, लोग प्यासे मरने लगते हैं और सबसे ज़्यादा जो नुकसान पहुंचता है वो पहुंचता है हमारे किसानों को। और किसान जो हैं सूखा से प्रभावित होते हैं, अकाल से प्रभावित होते हैं। एक एक बार आप मतलब सूखा को आप सिमिलरली अकाल भी कह सकते हो हिंदी में। तो उससे जब लोग प्रभावित होते हैं, फसल नहीं होता है, लोगों को खाने के लिए पर्याप्त भोजन नहीं मिलता है, ये आपदा भारत में बड़ी मात्रा में ये आपदा है, क्योंकि हमारा भारत का जो मानसून है, भारत का जो एग्रीकल्चर है वो टोटल के टोटल क्या है, मानसून पे डिपेंड है। अब जब ये मानसून मौसम मानसून जो है औसत बारिश नहीं करती है तो क्या पड़ जाता है, सूखा पड़ जाता है, पड़ जाता है ना, जिससे कि किसान या फिर जो भी एग्रीकल्चर संबंधित जीविका है वो बहुत बड़े स्तर पे क्या होता है, प्रभावित हो जाता है, अकाल पड़ जाते हैं, लोगों को भोजन के लाले पड़ जाते हैं, पानी पीने की समस्या हो जाती है, प्लांट्स को प्रॉब्लम होते हैं। जब इतने सारे चीज़ों की वजह से अगर प्रॉब्लम होता है तो उसको बोलते हैं हम सूखा, मतलब अकाल, ठीक है। और यह भी क्या है आपका प्राकृतिक आपदा है, तो ये चीज़ ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके बाद है लैंडस्लाइड। लैंडस्लाइड जब धरातली हलचलों जैसे पत्थर खिसकना या गिरना, पथरीली मिट्टी का बहाव इत्यादि इसके अंतर्गत आते हैं। अचानक से जब बहुत सारा भूमि का एक टुकड़ा जिसमें पत्थर, मिट्टी, कीट पंकड़ सारे चीज़ इकट्ठे होते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर विस्थापित हो जाते हैं बड़ी मात्रा में, तो उसको क्या बोलते हैं हम, भूस्खलन बोलते हैं। यह कई प्रकार के हो सकते हैं। इसमें चट्टान के छोटे-छोटे पत्थरों के गिरने से लेकर बहुत अधिक मात्रा में बड़े-बड़े चट्टान के टुकड़े और मिट्टी का बहाव क्या होता है, शामिल हो सकता है। तो यह भी एक बड़ी समस्या है प्राकृतिक आपदा के लिए। इससे भी मानव जनजीवन को नुकसान पहुंचता है, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर जगह क्या हो जाता है, खाली हो जाता है। इसके अलावा जो हमारे इसके वजह से बाढ़ आने की संभावना ज़्यादातर हो जाती है। हमारे जो पेड़ पौधे हैं उनको नुकसान पहुंचता है पहुंचता है। हमारे जो सड़क हैं उनको नुकसान पहुंचता है। तो बहुत ज़्यादा मात्रा में जो हमारा लैंडस्लाइड है ये लोगों को नुकसान पहुंचाता है और यह भी एक तरीके का आपका नेचुरल डिजास्टर है, ठीक है। इसके अलावा और क्या-क्या आ जाएगा आपका प्राकृतिक आपदा में, तो फॉरेस्ट फायर, जंगल में आग का लगना, वो भी एक प्राकृतिक आपदा है। इससे भी जंगलों में रह रहे जीव जंतु, वहाँ का इकोसिस्टम, वहाँ का बायोडाइवर्सिटी, सारा चीज़ प्रभावित होता है। जो आपका बर्फ़ वाली तेज़ हवा है, ठंडी हवा, शीतलहर आप कह सकते हो, बर्फानी तूफान कह सकते हो, ब्लिजर्ड कह सकते हो, इससे भी यह भी एक नेचुरल डिजास्टर है।
हीट वेव भी नेचुरल डिजास्टर है और बाढ़ भी, फ्लडिंग भी आपका एक प्राकृतिक आपदा है। तो ये सारे थे आपके प्राकृतिक आपदा के प्रकार जो आपके आ जाएंगे प्राकृतिक आपदा के अंतर्गत। तो ये सारे नाम अगर पूछा जाए तो आप मिस नहीं करिएगा। ये सारी चीज़ क्या है आपके प्राकृतिक आपदा है, न कि मानव गतिविधि के द्वारा जनित मतलब आपदा है, ठीक है। ह्यूमन एक्टिविटी से प्रभावित ये आपदाएं नहीं हैं, ये सारे नेचुरल डिजास्टर हैं और ये सारी चीज़ आप लोगों को क्या करना है, याद करना है। तो अब तो बात हो गई कि इतने सारे आपके प्राकृतिक आपदा हैं। तो अब प्राकृतिक आपदा तो हो गए, लेकिन प्राकृतिक आपदा से निपटने के लिए कौन-कौन से हमारे पास एक रिस्पॉन्सिबल कारक हैं, कौन-कौन से ऐसे रिस्पॉन्सिबल मिनिस्ट्री हैं, रिस्पॉन्सिबल मंत्रालय हैं जो इनका देख रेख करते हैं। तो आइए हम ये जानते हैं कि प्राकृतिक आपदा से निपटने के लिए भारत में क्या-क्या व्यवस्था की गई है, कौन-कौन से बोर्ड हैं, कौन-कौन से मंत्रालय हैं और वो अपने मंत्रालय अपने अंतर्गत किन-किन आपदाओं को संभालते हैं। ये भी आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट स्लाइड है, इम्पोर्टेंट है, ये ज़रूर से ज़रूर आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो पहले है कि टाइप्स ऑफ डिजास्टर और उससे संबंधित जो भी नोडल मिनिस्ट्री है जो इसका देख रेख करता है या फिर ये किसके अधीन काम करता है। तो अगर कहीं पे केमिकल डिजास्टर होता है, अगर कहीं पे रासायनिक क्रियाओं के द्वारा आपदा आता है तो उसका देखरेख करता है मिनिस्ट्री ऑफ इन्वायरमेंट अर्थात पर्यावरण मंत्रालय। अगर कहीं पे बायोलॉजिकल डिजास्टर होता है तो वो देखता है स्वास्थ्य मंत्रालय अर्थात मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ। और अगर कहीं पे न्यूक्लियर दुर्घटना होती है, न्यूक्लियर आपदा होता है तो उसके लिए नोडल एजेंसी है आपका परमाणु ऊर्जा विभाग अर्थात डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी। और प्राकृतिक और मानव निर्मित आपदाओं से को का देख रेख करने के लिए आपका मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है अर्थात गृह मंत्रालय है। जितने भी नेचुरल डिजास्टर या फिर ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से जितने भी डिजास्टर आते हैं उसका देख रेख करता है ह्यूमन गृह मंत्रालय अर्थात होम अफेयर्स, ठीक है। सूखा अगर पड़ा है तो सूखा से संबंधित जो भी अकाल से संबंधित देखरेख है, इससे निपटने, इसके संबंधित प्लान करने से भी जो देखरेख है वो आपका देखेगा मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर। विमान दुर्घटना होता है, बोले ना कि जो हमारे यहाँ आपदा प्रबंधन बोर्ड है वो बहुत तरीके की कैटेगराइज किया है, बहुत तरीके की श्रेणियों में कि कौन कौन सा किस टाइप का आपदा है। तो ये जो विमान से संबंधित अगर कोई आपदा होती है तो वो देखेगा सिविल एविएशन मिनिस्ट्री अर्थात नगर विमानन मंत्रालय। और अगर कहीं पे रेल दुर्घटना होती है तो उसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज हैं ही। तो ये सारे नोडल एजेंसी हैं, नोडल मंत्रालय हैं जो इतने सारी आपदाओं का देखरेख या ये सारी आपदाएं जो हैं इनके अधीन आती हैं। अगर कहीं पे रासायनिक आपदा होता है तो उसके लिए जिम्मेदार होगा आपका इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री। अगर कहीं पे न्यूक्लियर होता है तो उसके लिए डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी। कहीं पे नेचुरल डिजास्टर होता है तो उसको होम अफेयर्स देखेगा। सूखा पड़ता है तो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री देखेगा। तो ये सारी चीज़ें नोडल मिनिस्ट्री हैं, तो आप इसको देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है आप लोगों के लिए, ठीक है। इसके अलावा भारत में उससे निपटने के लिए, क्योंकि आप लोगों को पढ़ना है ना स्ट्रेटजी इसको ख़त्म करने के, इसको कम करने के, इसको शांत करने के, तो इसके अलावा हमारे यहाँ बना हुआ है आपदा प्रबंधन अधिनियम, मतलब एक्ट बनाया गया है आपदा से निपटने के लिए, उसको मैनेज करने के लिए हमारे पास क्या है, आपदा प्रबंधन अधिनियम एक्ट है। इसके तहत कुछ नियम है, कुछ कानून है जिससे हम आपदा से बच सकते हैं, आपदा को कम कर सकते हैं और आपदा आने से पहले और आपदा होने के बाद चीज़ों को बैलेंस करने के लिए काम कर सकते हैं। तो आपदा प्रबंधन अधिनियम है, उसमें देख लेते हैं कि क्या-क्या बात कही गई है। तो आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 आपदा की परिभाषा प्रकृति अथवा मानव निर्मित घटना के रूप में देता है। जैसे कि हम पहले ही प्रीवियस स्लाइड में हम अभी बताए थे कि आपदा प्रबंधन जो बोर्ड है वो आपदा की डिफिनेशन क्या दिया है, आपदा के टाइप्स क्या बताया है और आपदा को कैटेगराइज कैसे कैसे किया है, तो ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। ठीक है, यह अधिनियम आपदाओं से निपटने के लिए राष्ट्रीय स्तर और व्यापक शक्तियां और कार्य संकेंद्रित करता है। मतलब कहीं पे किसी भी तरीके का अगर आपदा आता है तो ये जो एक्ट है ये उससे निपटने के लिए, उससे उससे तैयार होने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए, उसमें राहत सामग्री पहुंचाने के लिए, उसमें रिलीफ देने के लिए, सभी चीज़ों के लिए क्या है, ये एक्ट जिम्मेदार है। इसमें सभी चीज़ों का विश्लेषण किया गया है। ठीक है, तो जो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण है यह न केवल अपने संबंधित मतलब आपदा से संबंधित न नहीं यह केवल पॉलिसी और प्लान बनाता है, बल्कि साथ ही साथ क्या करता है, यह दिशा निर्देश भी देता है और आपदाओं का समसामयिक प्रभावी प्रति उत्तर सुनिश्चित करने के लिए कार्यकारी कार्यों का उत्तरदायित्व भी संभालता है। मतलब कि आपदा से संबंधित नियम बनाना, उससे संबंधित प्लान डिसाइड करना, कहाँ पे क्या हो रहा है, कहाँ पे क्या करना है, इससे संबंधित दिशा निर्देश देना और साथ ही साथ जहाँ पे भी डिजास्टर आया है उसके फीडबैक में हमको कितना फ्रिक्वेंटली काम करना है, इन सारे चीज़ों के लिए जो ये एक्ट है वो क्या है, आपका रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, अगर हम बात करें इसका कार्य की भूमिका का, तो इसका मेन कार्य क्या-क्या है, तो इसका काम है कि तैयारी और प्रशमन से लेकर प्रत्युत्तर और सुधार तक सभी चरणों में आपदा प्रबंधन के लिए एक संगत दृष्टिकोण रखना। मतलब कि कहीं पे आपदा आ रहा है, अगर आपको पूर्व सूचना मिला है तो पहले से आप तैयार होइए, और अगर आपदा आ गया तो उसके तुरंत कैसे सुविधा मुहैया कराना है, ये सारा मैनेजमेंट का देख रेख का काम करना ये आपदा प्रबंधन बोर्ड का है। इसके अलावा अपनी जो स्पष्ट जो एक्सप्रेसली जो एलोकेट जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको निभाना, मतलब तुरंत राहत कार्य पहुंचाना, उनको आवंटित करना भी रा, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन बोर्ड का कार्य है। और समन्वित प्रत्युत्तर के लिए ढांचा तैयार करना, मतलब कि कहीं भी आपदा होता है, आपदा एक ऐसा चीज़ है कि प्लान करके नहीं आता है और आपको बहुत ज़्यादा मौका भी नहीं देता है खुद को तैयार करने के लिए। तो ऐसी स्थिति में कि जब कहीं पे कोई डिजास्टर आया है तो आप तुरंत से कितने तैयार हो, ठीक है, आप उसके प्रत्युत्तर में, क्योंकि कोई डिजास्टर आया तो कहीं पे बाढ़ आया तो हम तुरंत से कितने तैयार हैं कि जल्दी से जल्दी हम उस चीज़ को या तो कंट्रोल कर सकें और कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं तो वहाँ के लोगों में राहत पहुँचा सकें, चीज़ों को वहाँ पे नियंत्रण, नियंत्रित कर सकें। ये सारे कार्य जो हैं आपदा प्रबंधन बोर्ड को दिए गए हैं, जिसमें वो वह न सिर्फ ये सारे काम जिम्मेदारियां संभालता है, साथ ही साथ आपदा से संबंधित नियम, नियम निर्माण का कार्य भी करता है और प्लानिंग का भी काम करता है। इसके अलावा हम और भी जो प्राकृतिक आपदा है उसको कैसे कम कर सकते हैं, कैसे ख़त्म कर सकते हैं, तो इसके अलावा जो ख़त्म करने का काम है वो हो सकता है कि हम जितने भी नेचुरल डिजास्टर हैं उनके बारे में लोगों को क्या करें, अवेयर करें, उससे संबंधित गवर्नमेंट से सिफारिशें करें, वैसा लीगल फ्रेमवर्क तैयार करें, ऐसे कानून बनाएं, जैसे कि लैंडस्लाइड है या फिर हिमस्खलन है, तो उससे क्या होता है कि गवर्नमेंट जो है बहुत सारी योजनाएं चला रही हैं ताकि जो भी लैंडस्लाइड की परिस्थिति है उससे बचा जा सके। गवर्नमेंट के द्वारा जगह जगह पर वृक्षारोपण कराया जाता है, प्लांटेशन होता है ताकि मिट्टी की जड़ें जो हैं वो क्या हैं, मजबूत हों, जड़ों को पकड़े रखें, वहाँ पे भूमि लैंड का जो है एक एक जगह से दूसरे जगह पे विस्थापन ना हो। तो लोगों को जागरूक करके भी हम क्या कर सकते हैं, अपना जो नेचुरल डिजास्टर है उसको हम कम कर सकते हैं। इसके अलावा हम अपने पास अब बहुत सारे रिसोर्सेस को रख के, हमारे पास अगर क्विकली बहुत सारे रिसोर्सेस हैं जहाँ से हम फीडबैक दे सकते हैं, जैसे कि बाढ़ आया तो हमारे पास पर्याप्त टीम होना चाहिए, पर्याप्त नाव होना चाहिए, फूडिंग सिस्टम होना चाहिए, टेक्निकल रिसोर्सेस होने चाहिए ताकि जल्दी से जल्दी हम लोगों को राहत कार्य दे पाएँ। इससे भी हम खतरों को कम या दूर कर सकते हैं। और इसके अलावा जो आपके यहाँ चेतावनी प्रणालियाँ हैं, जो अर्ली वार्निंग होता है, इसके थ्रू भी हम जितने भी डिजास्टर हैं उस पर कंट्रोल या उसको ख़त्म कर सकते हैं। जैसे कि सुनामी आना हो, समुद्र में लहर आ रहा है, ज्वार भाटा आ रहा है, तो बहुत बार वहाँ के मछुआरों को सूचना नहीं मिल पाती है और बहुत सारे मछुआरे जो हैं उसका शिकार हो जाते हैं। जैसे कि हमारे पास अभी उतना ज़्यादा हाई फाई टेक्निक नहीं है कि भूकंप आना है, तूफान आना है तो हम सही समय पे सही बात का जानकारी दे सकें। तो ये सारे टेक्निक अवेलेबल होने से, हमारे पास रिसोर्सेज के होने से और लोगों को अवेयरनेस करके, अपने आप को मजबूत करके हम जो है नेचुरल डिजास्टर से क्या कर सकते हैं, पार पा सकते हैं, उनको कम कर सकते हैं। और सबसे बड़ा काम ये है कि सबसे पहले तो हमारे पास सूचना होनी चाहिए कि यहाँ पे ऐसा ऐसा होना चाहिए। दूसरी बात कि जब अगर आपदा आ गई है तो उसकी बाद की स्थिति में आप कितना ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हो, ये दो चीज़ तय करता है कि आप प्राकृतिक आपदा से निपटने के लिए कितना तैयार हो, कितना सजग हो, कितना अलर्ट हो। ठीक है, तो ये था आज का क्लास जहाँ पे हम लोगों ने प्राकृतिक आपदा और उसके प्रकारों, उसके कैटेगरी और आपदा प्रबंधन बोर्ड जो है भारत का, उसके बारे में जाना। बहुत तरीके की प्राकृतिक आपदा को हमने पढ़ा, आपदा क्या है और प्राकृतिक आपदा क्या है, सुनामी क्या है, किस कारणों से आते हैं, इन सारी चीज़ों को जाना। तो क्योंकि आपके सिलेबस में है और आपको पढ़ना है तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट और रिलेवेंट टॉपिक है और इससे क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं। तो वंस अगेन आप सब लोग जो भी बच्चे हमारे कोर्स के साथ जुड़े हैं इसका ज़रूर से ज़रूर रिवीजन कर लेंगे, क्योंकि अभी जितने भी इन्वायरमेंटल के क्लासेस चल रहे हैं सारे के सारे टॉपिक्स बहुत इम्पॉर्टेंट है, किसी को भी आप स्किप नहीं कर सकते। और ऐसे बच्चे जो अभी हमारे कोर्स के साथ जुड़ना चाहते हैं या फिर जुड़ने की इच्छा रखते हैं, वो आपके स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहा है वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं, उस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। और मैं बताते चलूँ साथ ही साथ कि आज से जो है हम लोगों की क्लासेस अब डेली होंगी सुबह साढ़े आठ बजे मॉर्निंग में। ठीक है, तो कल हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, क्योंकि अभी सिलेबस बहुत ज़्यादा बचा हुआ है कंप्लीट करने के लिए। तो सबसे पहले तो आप सबको बहुत बहुत thank you, बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने मेरा साथ बनाए रखा और बहुत ध्यान से आप लोगों ने सुना जाना। I hope कि हर बार की तरह आप ज़रूर इसका रिवीजन करोगे, पढ़ोगे, ताकि कोई भी क्वेश्चन ना छूटे। ठीक है, तो टेक केयर। ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा ये क्लास आप लोगों को, फीडबैक देना बहुत ज़रूरी है। और फिर हम लोग मिलते हैं कल मॉर्निंग में साढ़े आठ बजे, तो आप सारे लोग रेडी रहिएगा, साढ़े आठ बजे से क्लास अब डेली होगी। तो हम लोग कल से नए टॉपिक के साथ मिलते हैं साढ़े आठ बजे। ठीक है, तब तक के लिए बहुत सभी लोगों को शुभ रात्रि, good night, take care, bye bye.